Hello guys, welcome back again. आज हम बात करने वाले हैं एग्रीकल्चर का छोटा सा topic, that is methods of irrigation. In this we will discuss about types और you can say method. First one is surface irrigation, जिसे हम हिंदी में बोल सकते हैं पृष्ठीय सिंचाई। सब सरफेस इरिगेशन जिसे बोल सकते हैं अधोभूमिक सिंचाई। स्प्रिंकलर फव्वारा सिंचाई और ड्रिप इरिगेशन टिप टिप बूंद वाली सिंचाई। तो इनका देखेंगे सरफेस इरिगेशन के तीन या चार टाइप होते हैं अलग से, वो वही हम यहाँ डायग्राम से देख लेंगे। तो सभी का स्लाइड से बहुत अच्छे से स्टडी करेंगे। Let's start. सबसे पहले देखते हैं डायग्राम में आप देख सकते हैं यहाँ पे टाइप ऑफ सरफेस इरिगेशन, जो पृष्ठ पृष्ठीय भूमि पे यानी कि भूमि के ऊपरी सतह पे जो सिंचाई की जाती है उसके टाइप्स देखें। सबसे पहले फ्लड इरिगेशन है और बाढ़ टाइप से इरिगेशन, यानी कि इसमें water is allowed from the irrigation channels into the entire field and it slowed spread all the land, यानी कि ये समतल भूमि पे किया जाता है, ओके, जिसमें आपका पानी है छोड़ दिया जाता है और वो एक धीरे धीरे पूरे फील्ड पे फैलता हुआ चला जाता है, जैसे कि यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है। ठीक है, तो कैसे होनी चाहिए भूमि? समतल होनी चाहिए। दूसरा है आपका सरफेस इरिगेशन का टाइप बॉर्डर स्ट्रिप इरिगेशन। इसमें क्या किया जाएगा? This irrigation method involves irrigation a field by dividing it into long strips separated by low parallel borders. ठीक है, तो यहाँ पे देखिए ये बीच में क्यारियाँ बनाई गई हैं, एक बीच में मेन सोर्स होता है इरिगेशन का जहाँ से पानी फ्लो करता रहता है, और यहाँ से नालियाँ तोड़ दी जाती हैं हर एक क्यारी में। अब इनकी विड्थ देखिए, इनकी जो चौड़ाई है वो ज़्यादा है, ठीक है, और ये जो क्यारी बनाई जाती है इसकी ऊंचाई भी बहुत छोटी रखी जाती है। ठीक है, अब आप देखिए विड्थ और लेंथ भी दी हुई है, तीस से तीन सौ मीटर तक की इसकी पट्टी का आकार हो सकता है और विड्थ हो सकती है तीन से पंद्रह मीटर तक की। ठीक है, अब तीसरा है फ्यूरो इरिगेशन। इसमें भी सेम होता है, लेकिन यहाँ पे जो आपकी क्यारियाँ हैं उनके बीच की जो विड्थ है वो कम रखी जाएगी और इनकी ऊंचाई है वो आपके ज़्यादा रखी जाएगी। ठीक है, जो कि हमने यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ऊंचाई थी इनकी, ये वाली बीच वाली पट्टी की ऊंचाई कम रखी थी और इनकी विड्थ थी वो ज़्यादा रखी थी। लेकिन अब की बार क्या होगा, अब की बार जस्ट उल्टा हो जाएगा फ्यूरो इरिगेशन में। अब की बार इनके बीच की जो हाँ, क्यारियों, दो दो क्यारियों के बीच की जो दूरी है, विड्थ है, वो हम यहाँ पे कम रखेंगे, जब इनकी ऊंचाई है वो ज़्यादा रखी जाएगी और साइड में इनके मेन सोर्स होगा जहाँ से पानी प्रवाहित होता रहेगा और यहाँ से धीरे धीरे पानी नालियाँ बना दी जाएंगी जो पानी इधर इन क्यारियों में आता रहेगा इस तरह से। ठीक है, तो ये बेसिकली यूज किया जाता है रो क्रॉप्स एंड वेजिटेबल्स के लिए। यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह से।
फोर्थ है basin irrigation. It is almost similar to check basin method where only the basin around the plants are irrigation. This method is suitable for fruit crops. इसमें वही है चौके बाट सिंचाई से है, इसमें आयताकार या फिर आयताकार रूप में बेसिन से बना दिए जाते हैं चौके बार रूप में, और वहाँ पे आपके बीच बीच में क्यारियों में पानी छोड़ दिया जाता है और धीरे धीरे से साइड वाली क्यारियों में भी पानी छोड़ देते हैं, ठीक है। This is basin irrigation, ठीक है, जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हो। तो यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान रखना है, हाँ, सरफेस इरिगेशन में तीन चार टाइप्स हैं उनके, किसमें किस तरह से क्यारी बनानी है, उनके मेथड उन्हीं के अकॉर्डिंग उनका नाम यहाँ पे रखा जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सब सरफेस इरिगेशन, जैसा नाम से पता चल रहा है अधोभूमिक रूप से सिंचाई होगी। यहाँ पे क्या किया जाएगा, जैसा आप डायग्राम में देख पा रहे हैं, यहाँ पे भूमि के अंडरग्राउंड में पाइप्स बिछाई जाएँगी। तो सबसे पहले भूमि की खुदाई होगी, उसके बाद में पाइप बिछाई जाएँगी, फिर यहाँ पे इन्हें ढक दिया जाएगा और पानी चलता रहेगा। और रूट्स हैं, जैसे ये आपकी प्लांट्स हैं, ऊपर प्लांट्स और ये रूट हैं, तो रूट में पानी मिलता रहेगा, ठीक है। Below the ground surface by construction trench और इंस्टॉलिंग अंडरग्राउंड परफोरेटेड पाइप प्लांट्स और टाइल लाइंस, ठीक है। तो ये इसमें खर्चा बहुत ज़्यादा आता है और इसका एक नुकसान होता है, ये पाइप्स के जो छेद होते हैं उनमें मिट्टी भर सकती है, तो वापस से आपको सफाई करने के लिए निकालना पड़ेगा। तो ये इसके लिए तकनीकी ज्ञान की भी अत्यधिक आवश्यकता होती है। तो भूमि के नीचे वाली सिंचाई मेथड कौन सा होगा, सर्फ, सब सरफेस इरिगेशन। अब स्प्रिंकलर में देखिए, स्प्रिंकलर में क्या होगा, ओवरहेड जिसे इरिगेशन कहते हैं, इसमें जैसा कि आप देख पा रहे हो पानी है न, नलियों के द्वारा भूमि के ऊपर रहता है और एक नोजल होता है, नोजल के ऊपर एक घूर्णी रोटर होती है, उसके द्वारा पानी को वर्षा की बौछारों की तरह फेंका जाता है। The irrigation refers to application of water to crops in forms of spray from above the crop like rain. तो वर्षा की तरह इसमें पानी आता है जिससे आसपास नमी भी बनी रहती है और पानी है हाँ, कम मात्रा में यूज होता है। तो ये ऐसे क्षेत्रों पे होता है जैसे जहाँ पे कम पानी उपस्थित होता है, जैसे राजस्थान में पश्चिमी क्षेत्रों पे आप सिंचाई करेंगे तो इस मेथड से अच्छा रहेगा, ठीक है। स्प्रिंकलर में सरफेस पे रहेगी पाइप, लेकिन बीच में एक नोजल रहेंगे, ऊपर आएँगे, उसमें घूर्णी रोटर होगी और वो पानी को इस तरह से फेंकेगी, ठीक है। ड्रिप इरिगेशन है, इसमें this is also called micro irrigation, it refers to the application of water at a slow drop by drop. इसमें क्या होगा, जैसे ये आपकी मृदा की परत है, उसके ऊपर ये पाइप बिछा रखी है और यहाँ पे परफोरेटेड, यहाँ पे छिद्र किए हुए हैं और इन छिद्रों से स्लो आपको जो पानी की हाँ, इसमें प्रवाहित करना है वो उसका जो वेग है वो कम होना चाहिए, ताकि बूंदों के रूप में परफोरेटेड जहाँ पे छिद्र हैं पाइप से वहाँ पानी निकलता रहे, ठीक है।
इसीलिए इसे बोलते हैं बूंद बूंद सिंचाई। अगर मैं यहाँ पे नोज़ल लगा देता हूँ और वो ऊपर रो, रोटेटिंग करके पानी गिरता है तो वो कौन सा हो जाएगा? फव्वारा विधि हो जाएगा, ठीक है। अगर भूमि के नीचे पाइप डाल दूँगा तो वो सब सरफेस इरिगेशन हो जाएगा। सरफेस इरिगेशन जिसमें आप तीन, हमने चार टाइप देखे थे, पानी खुला छोड़ दिया जाता है जैसे बाढ़ बाढ़ की तरह, तो वो फ्लड इरिगेशन है, चौके बार इरिगेशन है, ठीक है, तो वो मेथड है। सबसे ज़्यादा आपको इन्हीं सरफेस इरिगेशन में ज़्यादा कन्फ्यूजन हो सकता है। तो बॉर्डर स्ट्रिप में दोनों क्यारियों के बीच की जो चौड़ाई है वो ज़्यादा रखनी है और क्यारी की जो ऊंचाई है वो कम रखनी है, जबकि फ्यूरो इरिगेशन में उनके बीच की क्यारियों की जो चौड़ाई है वो कम रखनी है यहाँ पे, जबकि एक स्पेसिफिक क्यारी की जो ऊंचाई है इस तरह से जो ऊंचाई होगी वो ज़्यादा रखनी पड़ेगी आपको, ठीक है। बेसिन इरिगेशन में ऐसे चौके बार में आयताकार रूप में ऐसे चौके बार बनाए जाते हैं और एक मुख्य जल की धारा प्रवाहित कर दी जाती है और उसे तोड़ तोड़ के हर क्यारी में पानी भरा जा सकता है। ये सरफेस इरिगेशन, ये सब सरफेस, ये स्प्रिंकलर जैसे फव्वारा और ये ड्रिप बूंद बूंद सिंचाई विधि। तो ये हैं आपकी सारी सिंचाई विधियाँ। I hope guys you will get it. If you any problem then comment down below. Thanks.